आदर्शभूताः गुरवः कुलपतिचराः प्रोफेसर् Radhavallabh Tripathi वर्याः।
सूक्ष्माय शुचये नित्यं नमो वाक्तत्वतन्तवे विचित्रो यस्य विन्यासो विदधाति जगत्पटीम्। अधिमञ्चं विराजमानाः सरस्वती स्वरूपाः मान्याः शशिप्रभा कुमार महोदयाः, सम्मान्याः दीप्ति त्रिपाठिवर्याः, सम्मान्याः उमारानी त्रिपाठिवर्याः, मीमांसकधुरीणाः राव मोदन महोदयाः, पवन कुमार वर्याश्च, सम्मुखं विराजमानाः देश देशस्य नानादिग्भ्यः समागताः सर्वेपि विपश् सर्वेपि विपश्चिदपश्चिमाः। महानयं प्रमोदस्य अवसरः समुपस्थितः वर्तते। संस्कृतस्य महतीनां सम्भावनानाम् उन्मीलनकालः इदानीं जागर्ति। इतः पूर्वं प्रायशः पञ्चाशद्भ्यः वर्षेभ्यः षष्टिवर्षेभ्यः वा प्राक् आचार्यवर्यैः रामकरण शर्मभिः मण्डन मिश्र महोदयैर् महोदयैश्च ऋषिकल्पैः एतैः विद्वत्तल्लजैः ये संस्कृतपादपाः रोपिताः ते इदानीम् अङ्कुरिताः पल्लविताः नानाशाखा प्रशाखाभिः समृद्धिं प्राप्तवन्तः दरीदृश्यन्ते इति परितोषम् अनुभवामः। अयं यः उत्कर्षमहोत्सवः आयोजितः वर्तते, महान् ज्ञानयज्ञः अयं प्रवर्तते, तस्मिन् स्वकीयां विनम्राम् आहुतिं दातुम् अयमपि जनः अवसरं लम्भितः इति एतस्य अनुग्रहस्य कृते अहं कृतवेदितां विज्ञापयामि। भारतीयविद्यानां पाश्चात्यविमर्शः इति तत्र वाट्सएप् द्वारेण यत् पत्रं प्रेषितं श्रीनिवास वरखेड़ी महोदयैः, तत्र विषयः मम सत् अस्य सत्रस्य कृते सूचितः आसीत्। तेन महान् मतिभ्रमः मे सञ्जातः। किं तत्र करणीयं? भारतीय विद्यापरम्पराभिः पाश्चात्यसभ्यतायाः पाश्चात्यानां विमर्शस्य यः विमर्शः कर्तुं शक्यते तदधिकृत्य अत्र विमर्शः करणीयः स्यात्, अथवा भारतीयविद्यानां पाश्चात्यैः यः विमर्शः कृतः तस्य विमर्शः अत्र करणीयः इति मया नैव अज्ञायत। किन्तु अहं निश्चिन्तः आसं यत् तिस्रः सरस्वत्यः विराजमानाः स्युः, ताः यद् यद् वदिष्यन्ति तस्य अनुवचनम् अहं करिष्यामि। मया किं करणीयं? मया तु आध्यक्षं करणीयं। किन्तु इदानीमपि स एव मतिभ्रमो विजृम्भते। विषयः कः?
किं प्रतिपादनं करणीयम् इति अहं न जानामि। यतोहि एताभिः शशिप्रभाकुमारमहोदयाभिः अत्यन्तं मनोहारि वक्तव्यं दत्तम्। एतैः सम्यक् विहगावलोकनं प्रस्तुतं। जर्मन्यदेशे, फ्रांस् देशे, अमेरिका देशे ये ये महान्तः पण्डिताः जाताः, कार्डोना सदृशाः पण्डिताः तत्र सञ्जाताः, तैः भारतीयविद्यायाः कथम् अभ्यासः कृतः, कथं च प्रथमं सङ्कलनम्, अनन्तरं सम्पादम्, अनन् सम्पादनम्, अनन्तरं च अनुवादः, व्याख्यानम्, अनन्तरं च ग्रन्थस्य समीक्षणम् इति चतुर्धा अदितिबोधाचरणप्रचारणैः तैः तैः भारतीयविद्या अभ्यासपथम् आनीता इति तैः ताभिः सम्यक् विचारः कृतः। किन्तु तत्र तथापि विषयस्य पक्षद्वयं भवति, परस्परं सम्बद्धं वर्तते पक्षद्वयं। पाश्चात्यैः ये विचाराः कृताः सन्ति, तान् विचारान् यदि वयं पुनर्विचारयामः तर्हि तैः क्वचित् स्खलनं कृतं स्यात्। यतोहि तेषां विद्या इयं संस्कारेषु प्ररूढा तथा नास्ति, ते अभ्यस्यन्तु अभ्यस्यन्तां नाम, किन्तु ते तैः मुहुर्मुहुः संस्खलनानि कृतानि। अन्यच्च कापि दृष्टिः तेषां, दृष्टिविशेषः तेषां भवति, तदवगन्तव्यं। तस् तद्विषये तु मया बहु कथितं, पण्डिताः न कथयन्ति, ते प्रशंसन्ते। केचत् केचन आधुनिकाः मुहुर्मुहुः गालिप्रदानेन कर्दमप्रक्षेपणं कुर्वन्ति, केचन च प्रशस्तिं कुर्वाणाः दृश्यन्ते, तेन स्वस्थं समाकलनं न भवति इति काचन समस्या वर्तते। किन्तु तस्य महतः अस्य विषयस्य किञ्चित् उन्मीलनम् अद्य जातम् इति सन्तोषम् अहम् अनुभवामि। एताभिः दीप्तित्रिपाठी महोदयाभिः यत् कथितं, यत् कथं वैश्विकचिन्तनं, वैश्विकचिन्तनस्य मूलाधारः तत्र प्रतिष्ठापयितुं शक्यते। वाक्यपदीयस्य पाणिनि आपाणिनेः आपतञ्जलेः प्रारब्धस्य चिन्तनस्य आधारेण इति ताभिः सम्यक् यत् प्रत्यपादि। इदानीं विश्वस्य कृते एतद् अवदानं भारतीयानां भारतीयविद्यायाः कथं सम्भवति, यत्र विश्वस्मिन्नपि विश्वे यत्र महान् कोलाहलो वर्तते उत्तराधुनिकचिन्तनस्य, तस्यापि ये महान्तः विचारकाः सन्ति, डेरिदा फूको प्रभृतयः, ते यद्यत् कथयन्ति तत्तत् भर्तृहरिणा नागार्जुनेन वा पुरा कथञ्चित् प्रत्यपादि इति ते न विदन्ति। ते कथयन्ति भाषायाः विषये ये यान् यान् विचारान् ते प्रकटी प्रकटीकुर्वन्ति आधुनिकाः दार्शनिकाः, ते कदाचित् भर्तृहरिणा पूर्वम् अत्यन्तमेव सूक्ष्मतया उन्मीलिताः सन्ति इति सम्यक् अस्माभिः तारतम्यं विवेच्य यदि विवेचनं क्रियेत इति महान् कश्चन विषयः वर्तते। एकस्मिन् सत्रे अस्य विषयस्य न्यायः कर्तुं न शक्यते। कदाचित् सप्ताहावधि महान् तत्र विदुषां समवायः स्यात्। पाश्चात्यैः यः विचारः कृतः भारतीय भारतीयविद्यामधिकृत्य तस्य सर्वस्य समाकलनं क्रियेत। अन्यच्च पाश्चात्यसभ्यतायाः अस्माकं मानदण्डैः कथं मूल्याङ्कनं क्रियेत। अभी तक वो हमको बताते आए हैं कि आप क्या हैं, यही है। उनके दिए हुए चश्मे से हम अपने आप को पूरी संस्कृत विद्याओं को देखते हैं, जैसा वो करके बता गए हैं। उनके मानदंडों से हम इस यहाँ तक अपने सारे संस्कृत साहित्य के इतिहास को पढ़ते पढ़ाते अभी तक आ रहे हैं। अब समय यह है कि हम उनको बताएं कि आप क्या हैं और आपने क्या गड़बड़ियां की हैं और आपकी औकात क्या है। ये वो हमको अपनी औकात अभी तक बताते आ रहे हैं। हमेशा पाश्चात्य ही हेय दृष्ट्या वयम् अवलोकिताः, इदानीमपि सैव दृष्टिः तत्र वर्तते। यदेते एते एतेषां दृष्टिः वैज्ञानिकी नास्ति, एते वैज्ञानिकधिया तार्किकधिया विचारं कर्तुं न शक्नुवन्ति। एतैः अस् अस्मभ्यः शिक्षणीयं, पण्डिताः अस्मान् शिक्षयितुं शक्नुवन्ति इति हृदयेन ते नैव स्वीकुर्वन्ति। पण्डितैः अत्र आगत्य आगत्य अधीयन्ते, किन्तु वयं ततोपि श्रेष्ठाः, यतोहि अस्माकं मानसं श्रेष्ठं वर्तते, वैज्ञानिकी बुद्धिः पाश्चात्यसंस्कृतिः अस्माकं महीयसी वर्तते। एतेषां ज्ञानं भवतु ग्रन्थेषु, किन्तु पण्डिताः एते तथा न सूक्ष्मतया विचारं कर्तुं, तार्किकदृ दृष्ट्या विचारं कर्तुं प्रभवन्ति इति तादृशी तेषां दृष्टिर्वर्तते। अतएव इदानीं तेषां ये मानदण्डाः सन्ति तत्र न्यूनता वर्तते। यथा एताभिः कथितं यद् वा व्यासभाष्यं भोज भोजस्य यद् व्याख्यानं तद् अनादृत्य तोला महोदयः अन्यो वा यदि पतञ्जलिसूत्राणां विचारं स्वधिया विचारं करोति तर्हि परम्परायाः क्षतिर् क्षतिस्तत्र भवति। महती परम्परा योगसूत्राणां व्याख्यानस्य काचन वर्तते इति तु अधिकं मया नैव वक्तव्यं, किन्तु केचन विचाराः सन्ति। शशिप्रभाकुमारमहोदयाभिः शोपेनहार् वर्यस्य उल्लेखः कृतः, नील्स बोर् तेन कठोपनिषदम् अधिकृत्य यत् कथितं, थोरो, इमर्सन् एतादृश महान्तः दार्शनिकाः सन्ति। एते अत्यन्तमेव गहनाः विचारकाः सन्ति। तैरपि स्वीकृतं यद् उपनि उपनिषत्सु यत् चिन्तनं वर्तते, गीतायां यद् जी या जीवनादृष्टिर्वर्तते सा इदानीमपि उपादेया वर्तते इति एतादृशैः महद्भिः दार्शनिकैः कथितं। यस्मिन् काले शोपेन्हावरः हारः उपनिषदाम् अनुवादं पाठं पाठम् अत्यन्तम् अभिभूतः, तस्मिन्नेव काले हीगेल् वर्यः अन्यः दार्शनिकः आसीत्। तेनापि गीताम् अधिकृत्य उपनिषदः अधिकृत्य विचाराः केचन प्रकटीकृता कृत कृताः, तेपि विचारणीयाः।
ते पूर् पूर्वपक्षं निर् निर्मान्ति। पूर्वपक्षस्तु स एव भवति, यः पुनः पुनः अप्रत्याहतः परावर्तते। एतदेव पूर्वपक्षस्य मम मतौ लक्षणं, जो बार बार अप्रत्याहत होकर के लौट करके आता है। चार्वाक बार बार लौट करके आएगा, चाहे जितने शंकराचार्य अद्वैत वेदांत उसको कुचलें, वो बृहस्पति से चला आ रहा और अभी भी चलेगा। सांख्य, चाहे जितना सांख्य उसको अद्वैत वेदांत जो है समीक्षा करे और कह दे कि हमने उसको समाप्त कर दिया सांख्य, तो रामावतार शर्मा क्या कहते हैं परमार्थ दर्शनम में इतना बड़ा दर्शन वो खड़ा करते हैं। वो कहते हैं कि कपिल तो बहुत बड़े हैं, वो प्राचीन हैं ब्रह्मसूत्रकार से, और, और उनको नहीं समझा ब्रह्मसूत्रकार ने ठीक से, कितने महान दार्शनिक हैं सांख्य दर्शन जिन्होंने प्रतिपादित किया है, वो मेरे लिए ज़्यादा ग्राह्य है। वो पूर्व पक्ष अप्रत्याहत रूप से बार बार लौट करके आता है। हीगल ने जो कह दिया है और जो उसने प्रश्न उठा दिए पूरी भारतीय परंपरा को, पूरी भारतीय ज्ञान मीमांसा को लेकर के, उस पर विचार किया जाना चाहिए, वो भी एक पूर्व पक्ष बनता है। ये उत्तर पक्ष भी तभी तक रहेगा जब तक कि पूर्व पक्ष बार बार आकर के उसको चुनौती देता रहेगा। अगर आपने समझ लिया कि हम महान, हमारी परंपराएं महान, हमारे सामने कोई चुनौती नहीं है, कोई हीगल नहीं और कोई वो नहीं, कोई शेल्डन पोलाक नहीं, तो आप आप भी नहीं रह पाएंगे, क्योंकि आपको टिके रहने के लिए पूर्व पक्ष पर विचार बार बार करना पड़ेगा। यही भारतीय परंपरा का स्वारस्य है, यही मर्म है हमारे हमारी शास्त्र परंपराओं के। अभी तक शास्त्र परंपराएं छीज जाती हैं अगर पूर्व पक्ष उनका समाप्त हो जाता है। इसलिए पाश्चात्य विमर्श जो है पूरा, वो क्या पूर्व पक्ष बनाता है, इस पर विचार किया जाना चाहिए। तो मैं चूंकि शुरू से ही कंफ्यूज्ड था तो बहुत सारी उल्टी सीधी बातें मेरे दिमाग में रही हैं और समय तो वैसे ही बहुत कम है, तो मैं समेटने का प्रयास करता हूँ। एकं तु एकं तथ्यं निवेदयामि, तत् कटुतथ्यं भवेत् वा अग्राह्यं वा भवेत्। यत् उपनिषदां माहात्म्यं गीतं विश्वस्मिन्नपि विश्वे ऊनविंशशतके यः जय जयध्वनिः प्राचरत् प्रचरति स्म भारतीय चिन्तनस्य महिमविषये, तस्य कारणम् अरबदेशाः सन्ति। अरबदेशाः तत्र माध्यमभूताः। यदि अरबदेशाः न अभविष्यन्, अरबदेशेषु पञ्चतन्त्रस्य उपनिषदाम् अनुवादाः पर्शियन् भाषायां नदि यदि न स्युः, तर्हि एते उपनिषदा उपनिषदाः तत्र नैव प्राप्स्येरन्। उपनिषद वहाँ पहुँचते कैसे? सीधे संस्कृत से अनुवाद नहीं मिले हैं उनको, शोपेनहावर को, थियोरो इमर्सन को। दारा शुकोह वर्येण सिर्रय अकबर इति ग्रंथे द्वापञ्चाशत् उपनिषदां पर्शियन् भाषायाम् अनुवादाः कृताः। सिर्रय अकबर इति ग्रन्थस्य अरबी भाषायां शतवर्षानन्तरम् अनुवादः अभवत्। अरबी भाषातः सिर्रे अक्बर् मध्ये ये उपनिषदः अनूदिताः सन्ति तेषां पर्शियन् भाषातो वा अरब्बी भाषातो वा लेटिन् भाषायाम् अनुवादः जातः, जर्मन् भाषायाम् अनुवादस्य अनुवादाः जाताः, ते अनुवादाः तत्र आसन्। एते माध्यमभूताः सन्ति। एतदस्माभिः रिकग्नैस् करणीयम्। एत-, एतेषां कीदृशं महनीयम् अवदानं महाभारते एतैः सम्बन्धाः सन्ति। ईरान् देशेन, सह अस्माकं, मिश्रदेशेन सह अस्माकं ये सम्बन्धाः ते तु त्रिसहस्रं वर्षपुरातनाः सन्ति। महत्यः संस्कृतयः तत्र वर्तन्ते। इमे उभे भारतीया संस्कृतिर्वा स्यात्, मिश्रदेशस्य संस्कृतिर्वा स्यात्, तत्र आदानं प्रदानं तत्र उभयोर्मध्ये वर्तते। अत एव ये ग्रन्थाः तत्र पञ्चतन्त्रं पञ्चमे शतके एव तत्र प्रचारम् आप एतादृशी महती परम्परा पञ्चतन्त्रस्यैव आरब्यभाषायां, पहलवी भाषायां, फारसी भाषायां ये अनुवादाः सन्ति तेषाम् अनुवादाः यूरोप् भाषासु गच्छन्ति। साक्षात् संस्कृतात् अनूद्य विश्वस्मिन्नपि विश्वे भारतीयविद्यायाः प्रचारो न भवति। सतत सत् सदैव तत्र आरब्यदेशः द्वारभूतः वर्तते। आरब्यदेशः गल्फ् कण्ट्रीस् तत्र द्वारभूताः सन्ति। एतत् तथ्यं स्वीकरणीयं स्यात्। महती परम्परा वर्तते, अत्यन्तमेव स्पृहणीया महती परम्परा संवादस्य कापि वर्तते। तद्विषये अहं मुहुर्मुहुः कथयामि। जनाः न ऊर्ध्वबाहुर्विरोम्येष नहि कश्चित् शृणोति मां, न शृण्वन्तु, किन्तु अहं तु कथयामि। प्रायशः पञ्चशतं वर्षाणि प्राचीना वर्तते यूरोपदेशेपि भारतीयानुशीलन, भारतीयविद्यानुशीलनपरम्परा। लासेन महोदयेन लेटिन् भाषायां साङ्ख्यकारिका अनूदिता सप्तदशे शतके। अनन्तरं तेन एण्डिशे आल्टर्टुं कुन्दे, आल्टर्स्टुं कुन्दे इति ग्रन्थः तेन लिखितः, यत्र भा-, ग्रीस् देशेन रोम साम्राज्येन सह भारतीयसंस्कृते संस्कृतसाहित्यस्य अन्तःसम्बन्धः तेन विवेचिता इति आद्यः कश्चन महत्त्वपूर्णः ग्रन्थः वर्तते। एवमेव बहवः तत्र यात्रिणः प्रवासं, प्रवासाय आगताः फ्रान्स् देशात् अन्येभ्यः देशेभ्यः, तेषां यानि वृत्तान्तानि सन्ति, ते कथं भारतीयविद्याम् अनुशीलयन्ति, तेषां नामानि इदानीं परित्यजामि। किन्तु अत्यन्तमेव महत्त्वपूर्णं नाम वर्तते एङ्केटिल् दुपेरो। एङ्केटिल् दुपेरो इति कश्चन अत्यन्तमेव विक्षिप्तसदृशः जनः आसीत्। सः फ्रान्स् देशात् अष्टादशशतकस्य उत्तरार्धे प्रायशः एय्टीन् फिफ्टि इति वर्षानन्तरं भारतं समागतः। जीवनस्य रहस्यं, सृष्टेः रहस्यं मया ज्ञातव्यम् एशिया देशेषु भ्रमणं कृत्वा इति तस्य काचन किञ्चित् ध्येयमासीत्। सः कथञ्चित् गुजरात देशं गतवान्, तत्र अवेस्तायाः संस्कृतानुवादं प्राप्तवान्। द्वादशे शतके अवेस्ता ग्रन्थस्य संस्कृते अनुवादः जातः। ईदृशी ईरान देशेन अस्माकं सम्बन्धस्य परम्परा वर्त वर्तते। ये पारसीकाः जनाः तत्र पलायि आगताः, ते गुजरात गुर्जरप्रान्ते लाटदेशे तत्र ते सेटल्ड् जाताः। तैः संस्कृते अवेस्ता ग्रन्थः इतः अष्टशतं वर्षाणि प्राक् अनूदितः। स संस्कृतानुवादः तेन एङ्केटिल् दुपेरो वर्येण प्राप्तः। तस्य अनुवाद, तस्य तेन मूलम् अधीतं, पहलवी भाषायां मूलं तेन अधीतं। स ग्रन्थः तेन लेटिन् भाषायाम् अनूदितः। अनन्तरं कथञ्चित् उपनिषदां विषये ज्ञानं प्राप्तम्। अनन्तरं च दाराशिकोः कृताः अनुवादाः तेन प्राप्ताः। फार्सी भाषां जानाति स्म, संस्कृतं न जानाति। ते अनुवादाः सिर्रै अक्बर् मध्ये ये द्वापञ्चाशत् उपनिषदः अनूदिताः सन्ति, तेषां तेन लेटिन् भाषायाम् अनुवादः कृतः। एय्टीन् नै सेवेण्टीन् एय्टि वर्षस्य प्रायशः परस्तात् वा पूर्वतो वा तेन अनुवादाः कृताः। ते च अनुवादाः ओपनेखेत् इति इति शीर्षकेण खण्डद्वये लेटिन् भाषायां प्रकाशिताः। लेटिन् भाषातः शर् शर्मण्यभाषायाम् अनुवादः जातः। दाराशिकोहस्य अनुवादात् एङ्केटिल् दुपेरो वर्येण लेटिन् भाषायां ये अनुवादाः कृताः, त एव अनुवादाः शोपेनहार् वर्येण अन्यैश्च दार्शनिकैः सम्प्राप्ताः। तेन उपनिषदां दर्शनस्य यद् गौरवं वर्तते तत् गौरवं तैः परिज्ञातम् इति तस्य महतः विपश्चिदपश्चिमस्य एङ्केटिल् दुपेरो वर्यस्य किञ्चित् अवदानं वर्तते। इदानीं प्रायशः पञ्चनिमेषाः अपि न शिष्टाः सन्ति, किन्तु अत्यन्तमेव महनीयं नाम वर्तते विलियं जोन्स् वर्यस्य, मैक्स् मुलरस्यापि वर्तते, किन्तु विलियं जोन्स् तो शताब्द्याम् एक एव विलियं जोन्सः भवति इति निश्चप्रचं। शताब्द्याम् एक एव विवेकानन्दः भवति, अपरो न भवति। पञ्चसहस्रवर्षेषु एक एव रामकृष्णपरमहंसः भवति, अन्यथा न भवन्ति। ये ऋषयः सन्ति तादृशः ऋषिः एक एव कदाचित् पञ्चसहस्रवर्षेषु भवति। एतादृशः शताब्दीपुरुषः विलियं जोन्स् महोदयः आसीत्। तस्य अवदानं तु अत्यन्तमेव विपुलं वर्तते। महती प्रतिभा। एशियाटिक सोसाइटी जो उन्होंने बना दी, उसको लेकर के एक ओपी केजरीवाल, उनकी थीसिस है, दस साल उन्होंने कलकत्ता में रह करके contribution of Asiatic Society to Indological Studies, ये इतनी मोटी थीसिस लिखी है। ये ये केजरीवाल नहीं है, वो विद्वान है। तो ये वो बहुत परिश्रम से लिखी हुई किताब है। एक संस्था तो उन्होंने बनाई और बहुत सारा काम उन्होंने किया है, बहुत सारे अनुवाद जर्नल उन्होंने निकाला। अभिज्ञान शकुन, शाकुंतल का पहला मूल संस्कृत सहित संस्करण, वो पहला ग्रंथ कदाचित था जो मूल संस्कृत पाठ सहित अंग्रेजी अनुवाद के साथ निकला। 1789 में विलियम जोन्स ने जो अभिज्ञान शाकुंतल प्रकाशित किया है। मैं बार बार कहता हूँ कि दुनिया उस तारीख को बदल गई जिस दिन अभि अभिज्ञान शाकुंतल विलियम जोन्स का छप के आया है, उसके बाद दुनिया वो नहीं रह गई जो उसके पहले थी। उसको मैं कई प्रमाणों से बताता हूँ कि क्यों ऐसा मैं मानता हूँ। बहुत अकाट्य प्रमाण है, किसी ने खंडन नहीं किया कि कैसे वो गोइथे के पास पहुँच गया, कैसे उसके अभिभूत हो गए वो, कैसे यूरोप की सारी रोमांटिक पोइट्री की दिशा बदल गई, उससे कैसे भारत में सारा सिनेरियो बदल गया। उसके बाद बहुत सारे नाटक होने लग गए जो आज़ादी की लड़ाई से जुड़े हुए, लोगों की लोगों की सोच बदल गई एक किताब के छप के आने से जो विलियम जोन्स की थी। उसको खूब गाली अब देते हैं लोग, वो दी जानी चाहिए, हो सकता है, क्योंकि सबकी औपनिवेशिक दृष्टि थी, वो सब प्रशासन करने के लिए आए थे। एक एक ओरिएंटलिस्ट स्कूल बना जो कॉलोनाइजर्स का स्कूल था, लेकिन बड़े बड़े ऋषितुल्य पंडित उसमें थे, उनकी एक दृष्टि हो सकती थी। तो ये बहुत सारी बातें हैं और बड़ा महान विषय ये है। मैं दो मिनट और हैं। अब कहने का कोई विशेष नहीं अभिप्राय मतलब अब नहीं रहता है, और यहाँ उस तरह की चर्चाएँ शायद नहीं की जानी चाहिए। हम लोग दूसरे मंचों पर बहुत करते हैं, हमारे संस्कृत समाज में पता नहीं क्यों नहीं आई। एक बहुत बड़ी चर्चा है डीकोलोनाइजिंग इंडियन स्टडीज़, भारतीय विद्याओं का विउपनिवेशीकरण कैसे हो। ये बहुत ही जटिल समस्या है, इसको हम लोग समझ ही नहीं पा रहे हैं। ये मेरा बार बार कहना है कि जो बड़े बड़े पंडित हैं काशी के, उनके मानस में भी अंग्रेज कहीं घुस करके बैठा हुआ है। जब वो कहते हैं कि दसवीं शताब्दी के बाद अपकर्ष हो गया, ये कौन बता करके गया हमको? ये बलदेव उपाध्याय भी अपने संस्कृत साहित्य के इतिहास में लिखते हैं, एस के दे भी लिखते हैं, सारे बड़े बड़े पंडित लिखते हैं कि दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी बारहवीं शताब्दी के बाद सारी शास्त्र परंपराएँ अप, अपकर्ष को प्राप्त हुई, महाकाव्य नाटक सब अपकर्ष हो गई। कौन बता करके हमको गया? ये ये बहुत सारी बातें कौन बता करके हमको गए हैं? वो हम उनका कहा हुआ दोहराते हैं, उनके कहे के अनुसार हम अपने आप को देखते चले आ रहे हैं। उस पर हमने सवाल नहीं कि कैसे हो गई। मैं मैं सवाल पूछता हूँ कि कैसे हो गया। मुझे लगता है कि दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी के बाद तो सबसे ज़्यादा प्रयोग हुए संस्कृत साहित्य में, सबसे ज़्यादा नई विधाएँ संस्कृत साहित्य में आई, सबसे महान दार्शनिक हमारी परंपरा के वल्लभ हुए, रामानुज हुए, मधुसूदन सरस्वती हुए, निम्बार्क हुए, पचास महान दिग्गज दार्शनिक, वो तो सब बारहवीं शताब्दी के बाद पैदा हो रहे हैं। नए से नया चिंतन खूब आ रहा है। तो कौन हमारे दिमाग में कीड़ा डाल करके गया कि आप का ह्रास होता गया है, आप जंगली असभ्य बर्बर रह गए हैं यहाँ, तभी हमको प्रभु ने आपके ऊपर शासन करने भेजा है। बहुत बड़ी रिसर्चेज उन लोगों ने की, पाश्चात्य विद्वानों ने, लेकिन सभी में ये दृष्टि कहीं ना कहीं थी। तो दोनों को हमको हानोपादान विवेक के साथ में अध्ययन उनका करना चाहिए।
बहुत सारी बातें कही जा सकती थी, समय नहीं है, और जो कुछ मैंने कुछ अनुचित कहा हो तो आप मुझे भूल भाल जाइए, मैं तो दूसरे मंच पर खूब बकी दूंगा, मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अभी जाकर के कहूँगा, मैं कहता रहा हूँ, फिर से कहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।